Hello guys, नमस्कार। आप देख रहे हैं RP Health Tricks. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे unwanted 72 pills के बारे में। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरा channel ko ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो आइए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यह एक contraceptive pills है, यानी यह एक आपातकालीन गर्भ निरोधक गोली है। दोस्तों, unwanted 72 अनचाहे गर्भ को रोकने का काम करता है। अगर कोई महिला सेक्स के बाद प्रेग्नेंट नहीं होना चाहती है तो unwanted 72 गर्भ निरोधक गोली का इस्तेमाल कर सकते हैं। अनसेफ सेक्स के कुछ घंटों के भीतर ही इस गोली का यूज कर लेने से अनचाहे गर्भ की समस्या से बचा जा सकता है। दोस्तों, इस गोली को इस्तेमाल करके प्रेगनेंसी के संभावना को कई हद तक रोका जा सकता है। unwanted 72 को हार्मोनल tablet के भी नाम से जाना जाता है, जो कि इस tablet में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन होता है, जो कि प्रेगनेंसी को रोकने का काम करता है। इस मेडिसिन का इस्तेमाल अनसेफ सेक्स के बहत्तर घंटे के भीतर ही कर लेना चाहिए, इसलिए इस दवा का नाम भी unwanted 72 रखा गया है। दोस्तों, unwanted 72 का इस्तेमाल रेगुलर नहीं किया जा सकता है, क्योंकि यह एक emergency contraceptive pills है, मतलब यह एक आपातकालीन गर्भ निरोधक गोली है जिसका इस्तेमाल ज़रूरत पड़ने पर ही करना होता है। अगर इसका ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल किया जाए तो आपको आगे चलकर दिक्कत का सामना कर, करना पड़ सकता है। और मैं इसका अंदर का पैकेजिंग में दिखाना चाहता हूं आपको। दोस्तों, आगे हम जानते हैं कि इस दवा का कैसे उपयोग करें, कब करें और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकता है। इससे पहले अगर मेरा चैनल में नया है तो मेरा channel ko ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। मैं इसी तरह का वीडियो लेकर आते रहता हूं। दोस्तों, unwanted 72 में levonorgestrel मुख्य कॉम्पोजिशन के रूप में पाया जाता है। यह एक हार्मोनल दवा है। unwanted 72 में एक स्ट्रिप में एक मेडिसिन होता है जिसमें 1.5 एम जी levonorgestrel मौजूद होता है। दोस्तों, unwanted 72 का इस्तेमाल आप सेक्स के करने के बहत्तर घंटे के अंदर ही लेना है, उसके बाद यह काम नहीं करेगा। और याद रखें, इसका इस्तेमाल जितना ही जल्दी करेंगे उतना ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और जितना ही लेट करेंगे इसका कार्य क्षमता कम होते जाएगा। दोस्तों, बहुत लोग लोगों को यह गलती करते हुए देखा गया है, इसका इस्तेमाल सेक्स करने से पहले ही कर लेते हैं। ऐसा नहीं करना है, इसका यूज सेक्स के बाद करना है और आपको सिर्फ एक ही tablet लेना है। बहुत लोग प्रेगनेंसी के भय भय में बार-बार यूज करते हैं, ऐसा करने से नुकसान हो सकता है। इस tablet को खाली पेट भी और खाना खाकर भी ले सकते हैं, लेकिन आप खाना खाकर ही ले।
और दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसका इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से ही करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं इसमें इससे होने वाली साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, unwanted 72 के बाद कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकता है लेने के बाद। ऐसे तो इससे बहुत ही कम साइड इफ़ेक्ट होता है, लेकिन तो भी इससे साइड इफ़ेक्ट जो हो सकता है वो इस प्रकार हैं। पीरियड्स के समय हैवी ब्लीडिंग होना, जी मचलाना, उल्टी होना, थकान की समस्या, सिर दर्द, चक्कर आना, स्तन में दर्द आदि समस्या हो सकता है। दोस्तों, अगर आपको unwanted 72 लेने की आवश्यकता पड़ जाती है तो पहले डॉक्टर से बताएं कि कब आपने अनसेफ सेक्स किया था और डॉक्टर का बताए गए डोज का सेवन करें। आशा करता हूं कि मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अनवांटेड के बारे में पूरे मैं जानकारी दिया हूं। इसी तरह और वीडियो देखने के लिए mera channel ko ज़रूर से सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।